तो आज अब स्टार्ट करते हैं फार्मा को गनोची का सेकेंड पार्ड जिसमें आपको 10 OMCQ दिलेंगे अब्जेक्टिव टाइप क्वेस्टन्स तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे लाइक कर लीजे और बेल आइकन को प्रेस कर लीजे ताकि जब मैं इसका तीसरा चौथा और पार्ड भी अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफि की जाती है मतलब किससे निकाली जाती है ठीक है तो इसमें पहला उप्सन है प्लांट दूसरा उप्सन है एनिमल तीसरा उप्सन है मिनरल और चौथा उप्सन है आल तो जो आपकी क्रूड ड्रग होती है जो एक्स्ट्रैक्ट करते हो अपनी ड्रग को क्रूड ड्रग को तो किस से किस से करते हो प्लांट से भी करते हो एनिमल से भी करते हो और मिनरल से भी करते हो तो इसमें जो आपका option correct हो जाएगा option number 4 correct हो जाएगा all मतलब आप crude drug को प्लांट से भी निकाल सकते हो एनिमल से भी और मिनरल से भी ठीक है तो इसमें आपका correct option हो जाएगा all ठीक है चौथा वाल एकदम correct है all आप सारे से भी निकाल सकते हो ठीक है तो आईए देख लेते हैं next question तो start करते हैं cellular drug is also known as ठीक है आपको बताना है cellular drug को क्या बोलते हैं ठीक है तो पहला option है organized drug दूसरा option है unorganized drug तीसरा option है both A and B मतलब की पहला और दूसरा और चौथा option है नन्यानी की इन में से कोई नहीं तो जो cellular drug होती है उसको क्या बोलते हैं organized drug तो इसमें आपका option number A सही हो जाएगा organized drug तो इसका पूरा answer हो जाएगा cellular drug is also known as organized drug ठीक है तो option number A सही है तो आईए देख लेते हैं next question तो start करते हैं और मैं star लगा दे रहा हूँ जो भी option आपका correct है तो start करते हैं who first time discover the extraction method of chemical constituent from plants ठीक है तो आपको बताना है कि किसने पहली बार इसको discover किया किसने इसकी खोज की ठीक है extraction method of chemical constituent from plants की तो आपको बताना है तो इसमें पहला option है तो डियो एस को राइट्स दूसरा option है थायो फरैटस तीसरा option है गैलन और चोथा option है एरेश्टोटले तो जो इसको first time discover किया था वो किया था इन्होंने गैलन ने ठीक है तो इसका option number 3 से ही हो जाएगा जो first time discover किया extraction method को तो किसने किया गैलन ने तो आईए देख लेते हैं next question start करते हैं oldest written documents based on ayurveda ठीक है oldest written documents है based on ayurveda के according त पहला option है मतरिका मेडिका दूसरा option है papyrus brush तीसरा option है चरक समिता है चोथा option है सुसात्रा समिता तो जो oldest written documents हैkin है based on ayurveda के according to happen है तो इसका option number आपका सी हो जाएगा documents based on Ayurveda का किसमे है तो वो हो जाएगा आपका चरक समिता तो option number C एकदम correct है तो आईए देख लेते हैं next question तो start करते हैं Who is considered as father of surgery ठीक है तो आपको बताना है father of surgery तो पहला option इसमें sedular है दूसरा option चरक है तीसरा option हिपोक्रेट से और चौथा सुस खरत है ठीक है तो जो इसको आपका father of surgery है तो इसमें आपका option हो जाएगा सुसरा ठीक है चौथा नमबर का option एकदम correct है सुसरा ठीक है इसमें आपका sedular नहीं होगा चरक नहीं होगा इपोक्रेट नहीं होगा बलकि होगा आपका option number 400 ठीक है तो आएगे देख लेते हैं स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन inward pharmacognosy gignosco means ठीक है मतलब जो pharmacognosy gignosco है उसका मतलब क्या है तो पहला option acquired means दूसरा option acquired plant तीसरा option acquired of science तीचोथा option acquired of knowledge तो इसका जो correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा option number 4 acquired of knowledge ठीक है acquired of knowledge inward pharmacognosy gignosco means होता है ठीक है pharmacognosy जो gignosco होता है उसका मतलब होता है acquired of knowledge तो आफसरा नंबर 4 एकदम correct है तो आएगे देख लेते हैं next question start करते है which scientist complained 37 volume of natural truck history ठीक है तो which scientist आपको scientist का नाम बताना है ठीक है जिन्होंने complaint की 37 volume of natural truck history की तो इसमें पहला option आपका gallon है दूसरा option है truck rich तीसरा option है penny and idders ठीक है idders और चौत्वा option आपका hypocrite तो जो इसमें आपका option सही हो जाएगा वो हो जाएगा आपका तीसरा penny and address ठीक है तो आपका correct answer हो जाएगा penny and address तो आएगे देख लेते हैं next question तो start करते हैं इसलिए मैं start लगा दे रहा हूँ जिससे आपको पता चलदा है कि कौन सा answer सही है drug substance maintained in the official group such as ठीक है तो इसका option पहला है Indian British Pharmacopia दूसरा option used to diagnosis तीसरा option prevention of disease चौता option है ठीक है जो कि drug substance को maintained किया गया है कौन से official group में तो आपको बताना है तो ये आपका Indian British Pharmacopia में भी है used to diagnosis भी है prevention of disease भी है और option number इसलिए आपका 4 सही होगा all मतलब आपके पहले दूसरे और तीसरा जो option है एकदम correct है ठीक है तो इसका जो correct answer हो जाएगा तो इसमें हो जाएगा all ठीक है option number 4 इसका correct answer है ठीक है तो आईए देख लेते हैं next question start करते है crude drug used in ठीक है जो crude drugs होती है वो कहां use की जाती है ठीक है तो पहला option इसका दिया है diagnosis दूसरा option है treatment of disease तीसरा option है prevention of disease और चौता option है all तो आपको पता है कोई भी crude drug होती है तो diagnosis के भी काम आती है जब आपके कोई disease हो जाती है तो उसके treatment के लिए भी काम आती है और किसी disease की रोक थाम में भी crude drug का use किया जाता है तो इसमें आपका option number 4 सही हो जाएगा मतलब all आपका diagnosis भी और treatment of disease of prevention ये तीनों एकदम correct हो जाएगे तो option number 4 एकदम correct है all तो आईए देख लेते हैं next question start करते है crude drug is the part of मतलब की आपको इसमें बताना है जो crude drug होती है वो किसका part है तो पहला option इसमें दिया है plant का दूसरा option दिया है animal का तीसरा option दिया है both are and be मतलब की plant और animal दोनों और चौता option है none तो आपको पता है कोई भी crude drug होती है तो plant animal mineral से ही ली जाती है तो इसमें आपका option number A और B सही हो जाएगा क्योंकि crude drug आपको पता है plant animal और सबसे ली ही जाती है ठीक है तो आपका option जो correct इसमें टिक लगाओगे बोथ A and B मतलब की दोनों plant और animal दोनों से आप crude drug का जो है पार्ट होता है ठीक है तो thank you guys तो अभी third जो आपका पार्ट है और मैं कल तक upload कर दूँगा उसको देख लीजेगा और चैनल को subscribe कर लीजेगा ताकि कोई भी मैं वीडियो डालूँगा तो आपको notification आ जाएगा ठीक है इसलिए आप देख सकते हैं ओके thank you guys